हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कृतिका का पहला पाठ माता का आंचल पढ़ेंगे, जो कि जिसके लेखक हैं शिवपूजन सहाय। तो माता का आंचल पढ़ने से पूर्व हम जान लें कि इस पाठ में लेखक ने क्या कहने का प्रयत्न किया है और कौन से मुख्य बिंदु हैं जिन पर हमने इस पाठ के माध्यम से हम चर्चा करेंगे। तो इस पाठ में माता का आंचल तो माता का आंचल विषय से ही समझ में आ जा रहा है कि माँ का आंचल यानी माँ की गोद, यानी माँ की शरण में, यानी माँ के पास ही बच्चे को क्यों अच्छा लगता है। तो वो तो स्वाभाविक है, माँ के साथ स्वाभाविक रूप से बच्चा जो है वो जुड़ा होता है, चाहे वो कहीं भी चला जाए या चाहे माँ कितना भी गुस्सा कर ले या डांट ले, लेकिन माँ का भी जो है जुड़ाव अपने बच्चे के साथ रहता है। और साथ ही साथ ये माता का अंचल जो पाठ है, ये वात्सल्य रस का पाठ है। इसमें लेखक ने अपने शैशव काल के खेल तमाशों, शैशव काल यानी बचपन के खेल तमाशों का और रुचियों का, अरुचियों का और शरारतों का मनोरम वर्णन किया है। और इस पाठ का, पाठ में जो हम मुख्य बिंदु पढ़ेंगे वो है पिता द्वारा मिले पूजा संस्कार, यानी देखिए बच्चा जो होता है वो किससे सीखता है, जो संस्कार जो है वो माता पिता से सीखता है और पिता द्वारा मिले पूजा संस्कार, यानी कि इस पाठ में जो है वो जो जो पिता हैं उनके, वो उनको किस तरह से पूजा पाठ में अपने साथ हमेशा शामिल करते थे और क्या कहकर उनको पुकारते थे और क्या वो पढ़ते थे और क्या बच्चा सीखता था। दूसरा इसमें मुख्य बिंदु है पिता के संग खेले हुए खेल, क्योंकि बच्चा छोटा है वो माता पिता के साथ कई प्रकार के खेल खेलता है, लेकिन पिता के साथ वो अधिकतर खेल खेलता है, ऐसा लेखक वो कह रहे हैं। और तीसरा मुख्य बिंदु है यहाँ पर लाड प्यार से भोजन करना, और मतलब कौन उनको भोजन, तो माँ ही है जो सबसे ज़्यादा लाड प्यार से भोजन कराती है। और अगला जो मुख्य बिंदु हम पढ़ेंगे, तरह तरह के खेल कौन कौन से जो ये यहाँ पर लेखक जो है वो बता रहे हैं कि वो कौन कौन से खेल जो है वो खेलते हैं, ठीक है, जो बच्चा है वो कौन कौन से खेल खेलता है। और साथ ही साथ हुल्लड़बाजी और मस्ती, बच्चों के बीच में कौन कौन सी हुल्लड़बाजी और मस्ती और किस तरह की शरारतें बच्चे जो है करते हैं अपने हम उम्र के साथ जब वो मिलते हैं तो वो कई प्रकार के इस तरह के काम कर देते हैं, जैसे किसी को चिढ़ाना, फिर चिढ़ाने पर उनको सज़ा मिलना, कभी स्कूल में तो कभी बाहर बाग बगीचों में कभी कुछ चोरी करके ले आते हैं, तोड़ कर ले आते हैं, किसी को चिढ़ा कर भाग जाते हैं। और साथ ही साथ इसमें सांप का भय, जब एक बार खेलते खेलते बच्चों को पता नहीं चलता है तो खेलते खेलते वो यदि कहीं पे उनको इस तरह से सांप जो मिल जाता है तो वो डर के मारे कैसे भागते हैं और कहाँ कहाँ छिपते हैं और क्या होता है। और अंत में जो है वो बच्चा जो है वो माँ की गोद में वो शरण लेता है। तो ये कुछ मुख्य बिंदु हैं जो हम इस पाठ में पढ़ेंगे। तो ये हमने पहले ही जैसे बताया, माता का अंचल जो है पाठ वो वात्सल्य रस का पाठ है। वात्सल्य रस यानी कि माँ का अपने बच्चे के प्रति प्रेम जो है वो वात्सल्य रस के अंतर्गत आता है। तो लेखक हैं शिव पूजन सहाय और पाठ है माता का अंचल। चलिए तो पाठ यहाँ से शुरू होता है। जहाँ लड़कों का संग तहाँ बाजे मृदंग, जहाँ बुढ़ों का संग तहाँ खर्चे का तंग। देखिए क्या पंक्ति लिखी गई है कि जहाँ लड़कों का संग मिला नहीं वहाँ बजे बाजे मृदंग, है ना। मृदंग एक तरह का वाद्य यंत्र है कि रे धमाधम बजा रहे हैं जी हैं, क्योंकि लड़के आपस में मिल गए हैं, खूब हुल्लड़बाजी कर रहे हैं। और जहाँ बुढ़ों का संग तहाँ खर्चे का तंग, तो बुढ़ों के साथ तो खर्चे का ही तंग हो जाता है। तो नेक्स्ट, अब ये शिव पूजन सहाय बता रहे हैं, लेखक स्वयं अपनी कहानी बता रहे हैं। हमारे पिता तड़के, तड़के यानी सवेरे, उठकर निबट नहाकर पूजा करने बैठ जाते थे। यानी कि सुबह सुबह वो उठकर क्या करते थे, पूजा पाठ क्या करते थे, जो नहा धो लेते थे उसके बाद पूजा करने बैठ जाते थे। हम बचपन से ही उनके अंग लग गए थे। अंग मतलब उनके साथ ही लगे रहते थे, जैसे जैसे वो उठ रहे हैं, जहाँ जा रहे हैं, वो भी साथ साथ में चला होता था। माता से केवल दूध पीने तक का नाता था। तो माँ से केवल कितना नाता था कि जब वो दूध और खाने पिलाने तक का नाता, बाकी जो मस्ती थी वो पिताजी के साथ होती थी। इसलिए पिताजी के साथ ही हम भी बाहर की बैठक में ही सोया करते थे। मतलब माँ के साथ केवल खिलाने पिलाने और तैयार करने का जो था वो सारा माँ का काम होता था, और उसके बाद उस बच्चे को भी कोई मतलब नहीं माँ से, पिता के साथ वो भाग जाता था, क्योंकि पिता अक्सर बाहर आना जाना पूजा पाठ करना तो कई कामों में व्यस्त, तो वो भी साथ साथ में लगे रहते थे। तो इसलिए सोते भी किसके साथ थे, अपने पिताजी के साथ सोते थे। कहाँ बैठक, बैठक होता है ड्राइंग रूम।
वह अपने साथ ही हमें भी उठाते और साथ ही नहला धुला कर पूजा पर बिठा लेते। तो यानी वो जो लेखक हैं वो कहते हैं कि पिताजी मुझे क्या करते थे? सुबह सुबह जब वो उठते थे तो मुझे भी साथ ही उठा देते थे। खुद भी नहाते थे, फिर मुझे भी नहला धुला देते थे और फिर पूजा में हम दोनों इकट्ठे बैठते थे। तो देखिए ये पिता द्वारा दिए गए संस्कार हैं। हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगते थे। यानी भभूत का तिलक जो ये धूप अगरबत्ती जब जलाते हैं तो उसकी जो वो ऐश निकलती है, भभूत निकलती है, उसका तिलक भाई वो हमारे माथे पर लगा दो। और कुछ हंस कर कुछ झुंझला कर और कुछ डांट कर वह हमारे चौड़े लिलार में त्रिपुंड कर देते थे। तो कभी वो हंस पड़ते थे, कभी उनको गुस्सा भी आता था कि क्या ज़िद करता है, और कभी वो डांट देते थे उनको, लेकिन फिर भी क्या करते थे कि चौड़े लिलार लिलार मतलब ललाट यानी माथे पर त्रिपुंड, यानी कि जिस तरह से ऐसे लगाते हैं ना, आपने देखा होगा वो तीन लाइनें से खींचते हैं इस तरह से, जैसे शिव जी जी को लगाते हैं ना तिलक, ठीक है, ऐसे और इस तरह से तीन लाइनें खींची होती हैं माथे पर, वो त्रिपुंड लगा देते थे, ऐसे तीन लाइनें खींच के और बीच में बिंदु। हमारे लिलार में भभूत खूब खुल खुलती थी, मतलब खिलती थी यहाँ पर। सिर में लंबी लंबी जटाएं थी, यानी कि वो छोटा था, अभी उसके बाल नहीं काटे गए थे, लंबे लंबे बाल थे उसके, ठीक है। भभूत रमाने से हम खासे बम भोला बन जाते थे। तो जैसे ही वो भभूत सी लगा देते थे तो बिल्कुल ऐसे लगता था जैसे शिव जी जी हैं, बम भोला जी हैं। तो माथे पर कौन सा तिलक लगाते थे भभूत का? त्रिपुंड, है ना। पिताजी हमें बड़े प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते। अब उनका नाम उनको प्यार से क्या पुकारते थे? भोलानाथ। तो पिताजी ने प्यार से उनका नाम क्या रखा था? भोलानाथ। लेखक अपनी कहानी सुना रहे हैं तो उनके पिताजी ने उनका नाम प्यार से रखा था भोलानाथ। तिलक लगा के सीधे बम भोला लगते थे ना, इसलिए। पर असल में हमारा नाम था तारकेश्वर नाथ। वैसे उनका नाम था तारकेश्वर नाथ, पिताजी प्यार से भोलानाथ कहते थे। हम भी उनको बाबूजी कहकर पुकारा करते और माता को मैया, यानी कि पिताजी को बाबूजी और माताजी को मैया। और स्वयं उनका नाम क्या था? पिताजी ने प्यार से नाम रखा था भोलानाथ, वैसे उनका नाम था तारकेश्वर नाथ। तो जब बाबूजी रामायण का पाठ करते तब हम उनकी बगल में बैठे बैठे आईने में अपना मुंह निहारा करते। अब बच्चों की कुछ इस तरह की हरकतें होती है कि वो जो काम कर रहे हैं उसका थोड़ा उल्टा ही करते हैं। तो जब बाबूजी रामायण का पाठ कर रहे हैं तो वो उनके पास में बैठे हैं, लेकिन वो अपने ही काम में व्यस्त हैं। वो क्या कर रहे हैं, छोटा है ना अभी, तो वो आईने शीशे में अपना मुंह निहार रहे हैं कि देखो मैं कैसा लग रहा हूँ। जब वह हमारी ओर देखते तब हम कुछ लजाकर और मुस्कुराकर आईना नीचे रख देते थे, वह भी मुस्कुरा पड़ते थे। तो यानी जब कोई बड़ा बच्चों की ओर देखने लगता है ना और बच्चा अपने कामों में व्यस्त हो, तो वो क्या करता है, वो शर्मा जाता है। तो यहाँ पर वो भी कुछ लजा कर और मुस्कुराकर, मुस्कुराकर यानी हंसते हुए आईना चुपचाप नीचे रख देता है ना। वह भी मुस्कुरा पड़ते थे, यानी पिताजी भी मुस्कुरा पड़ते थे कि देखो ये क्या कर क्या रहा है बच्चा। पूजा पाठ कर चुकने के बाद वह राम राम लिखने लगते। अब पूजा पाठ होगी तो वो उनका नियम था रोज़ राम राम लिखते थे। अपनी एक रामनामा बही पर हजार राम नाम लिखकर वह उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांधकर रख देते। उन्होंने एक बना रखी थी जो जिसमें वो राम नाम लिखते थे, एक पोथी सी थी जिसमें वो राम नाम लिखते थे, रोज़ लिखते थे और उसमें लिख लिख कर उस पोथी के साथ बांध कर उसको रख देते थे। फिर क्या करते थे, फिर वो पाँच सौ बार कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियों में लपेटते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते थे। अब क्या करते थे, पाँच सौ बार कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिख लेते, ठीक है। और राम नाम लिखकर वो क्या करते थे, आटा, आटे की गोलियां, छोटी छोटी गोलियां जैसे मछलियों को डालते हैं ना गोलियां बनाकर, आटे की गोलियों में उसको लपेट देते। वो जो राम राम उन्होंने लिखा ना कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े करके उसमें लपेटते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते। तो गंगा हमारी पूजनीय है और वहाँ पर वो चल पड़ते थे। तो उस समय भी हम उनके कंधे पर विराजमान रहते थे। तो उस समय वो कहाँ कंधे पर बैठकर पित, पिताजी ले जा रहे, कंधे पर बिठा कर उनको ले जा रहे हैं। और जब वह गंगा में एक एक आटे की गोलियां फेंक कर मछलियों को खिलाने लगते, तब भी हम उनके कंधे पर ही बैठे बैठे हंसा करते थे। तो देखिए माता पिता किस तरह से अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं, उनकी हर एक ज़िद को पूरी करना, उनको कंधे पर बिठा कर फिर उनको ले जाना। तो देखिए किस तरह से वो भी रोज़ उनके कंधे पर बैठकर गंगा किनारे जाता था और उन गोलियों को क्या करते थे, वो मछलियों को खिला देते थे।
और वो हंसा करता था। बच्चों का काम है, उनको तो हँसी चाहिए। जब वह मछलियों को चारा देकर घर की ओर लौटने लगते, तब बीच रास्ते में झुके हुए पेड़ों की डाल पर हमें बिठाकर झूला झुलाते थे, है ना। तो ये देखिए ग्रामीण संस्कृति भी यहाँ पर, जो ग्रामीण संस्कृति की एक झलक है जो यहाँ पर दिखाई गई है कि किस तरह से भोलानाथ जो है वो ग्रामीण परिवेश में रहता है और वहाँ की संस्कृति, वहाँ का रहन सहन और माता पिता का अपने बच्चों के प्रति किस तरह से प्रेम भाव और किस तरह से वह उनके साथ लगे रहते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर भोलानाथ ने बताया कि माँ से केवल उसका कितना नाता था, माँ से केवल उसका नाता था दूध पीने और खाने पीने तक का, बाकी फटाफट भागकर वो पिताजी के साथ ही आगे पीछे उनके साथ चलते फिरते रहते थे। हालाँकि सोते भी उनके साथ ही थे पिताजी के साथ। तो पिताजी जब सवेरे उठते तो उनको भी जल्दी उठा लेते थे और दोनों ही फिर इकट्ठे बैठकर पूजा पाठ में बैठ जाया करते थे। हालाँकि वो अब बच्चे हैं, बच्चे तो अब वो रामायण पाठ कर रहे हैं तो वो अपने खेल खेल रहे हैं। पिताजी अब राम नाम लिखकर वो गोलियों में डालकर जब गंगा में जा रहे हैं उनको खिलाने के लिए मछलियों को, तो भी वो कंधे पर बिठाकर उनको ले जा रहे हैं। रास्ते में आते हुए झुकी हुई डालियों पर वो उनको बिठाकर झूला झुलाते हैं। यानी कि जो माता पिता हैं वो बच्चे की हर एक इच्छा को जो वो चाहते हैं उसको पूरा करते हैं। तो कभी-कभी बाबूजी हमसे कुश्ती भी लड़ते। तो सभी के है ना, पिताजी जब छोटे होते हैं तो सभी कुछ ना कुछ कार्य करते हैं, तो बच्चे चाहते हैं कि हमारे साथ व्यस्त रहें, खेलें कूदें सब। तो पिताजी उसके साथ क्या क्या करते थे, कुश्ती भी लड़ते। वह शिथिल होकर हमारे बल को बढ़ावा देते। शिथिल मतलब वो चुपचाप गिर जाते थे और उसको बताते थे कि नहीं तुम जीत गए, तो वो बल देते थे उनके, उनको बढ़ावा देते थे और हम उनको पछाड़ देते थे। मतलब ऐसा कुछ वो करते थे कि छोटे बच्चों से जल्दी से हार जाओ तो बच्चे खुश हो जाते। यह उतान, यह उतान पड़ जा, पड़ जाते और हम उनकी छाती पर, हम उनकी छाती पर बैठ जाते थे, चढ़कर हम उनकी छाती पर चढ़कर बैठ जाते थे। और छाती पर बैठकर क्या करते थे, पहले उतान का मतलब देखिए, यही किताब में नीचे दिया गया है, पीठ के बल लेटना, ठीक है। तो पीठ पर लेट गए और उनको हरा दिया बस, ठीक है। वह उतान पड़ जाते, फिर तो उल्टे लेट गए और हम उनकी छाती पर चढ़ जाते थे।
जब हम उनकी लंबी लंबी मूछें उखाड़ने लगते हैं, यानी पिताजी की मूछें उखाड़ देते हैं, बच्चों को कुछ नहीं पता चलता, कभी मूछें कभी बाल उखाड़ देना, है ना, तब वे हंसते हंसते हमारे हाथों को मूछों से छुड़ाकर उन्हें चूम लेते थे, यानी प्यार करते थे। फिर जब हमसे खट्टा और मीठा चुम्मा मांगते, तब हम बारी बारी कर अपना बायां और दाहिना गाल उनके मुंह की ओर फेर देते थे। बाएं का खट्टा चुम्मा देकर वह दाहिने का मीठा चुम्मा लेने लगते, तब अपनी दाढ़ी तथा या मूंछ हमारे कोमल गालों पर गढ़ा देते थे। हम झुंझलाकर फिर उनकी मूछें नोचने लग जाते थे। इस पर वह बनावटी रोना रोने लगते, वो रोने लग जाते जानबूझकर। बच्चों के साथ कई नखरे करने पड़ते ना, तो वो बनावटी रोना रोने लगते और हम अलग खड़े खड़े खिलखिलाकर हंसने लग जाते थे। अच्छा, बच्चे बड़े शरारती होते हैं, जब बड़ों को हरा दे तो खुश हो जाते हैं और बड़े अगर उनको कुछ कह दे, गुस्सा कर दे तो नाराज़ हो जाते हैं। तो बच्चों के मूड का कुछ पता नहीं चलता। लेकिन यहाँ पिताजी हर वक्त उनके साथ बड़े आ, आ, मतलब घुल मिल कर उनके साथ रहते थे। कई प्रकार के खेल खेलना, कुश्ती खेलना, वो मूछें उखाड़ देता था तो भी पिताजी कुछ नहीं कहते थे। तो यहाँ पर देखिए भोलानाथ अपने पिता के साथ कौन कौन से खेल खेलता था, ये भी प्रश्न हमारा यहाँ पर बन जाता है। और यहाँ पर ग्रामीण संस्कृति की भी झलक मिलती है। माता पिता अपने बच्चों का पालन पोषण, ठीक है, किस तरह से करते हैं कि वो बच्चे का कोई दुख नहीं देख सकते, हर एक ज़िद को उनकी पूरा करते हैं। तो यहाँ ये प्रश्न भी यहाँ पर बन जाता है। तो यहाँ तक जो अभी हमने पढ़ा है वो आप सही ढंग से ध्यान से पढ़ेंगे और इसमें से जितने प्रश्न बन सकते हैं स्वयं भी प्रश्न निर्माण करेंगे, क्योंकि यहाँ जो प्रश्न आते हैं वो तीन तीन नंबर के आते हैं एग्ज़ाम में, है ना। तो तीन तीन नंबर के आते हैं तो कम से कम पचास से साठ शब्द हमें लिखने होते हैं। तो उस प्रकार से आप इसको जो है प्रश्न बनाएंगे, क्योंकि जितने प्रश्न आप स्वयं प्रश्न निर्माण करेंगे उतने ही उत्तर आपको क्लियर होंगे, ठीक है। तो यहाँ आपने देखना है। तो यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं, कल हम फिर मिलेंगे और अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।